बवासीर की समस्या में, जिसे हम Piles या haemorrhoids कहते हैं, अंडे खाने चाहिए या नहीं खाने चाहिए? वैसे देखा जाए तो कई लोगों के आहार में अंडे एक मुख्य अंग होता है, क्योंकि अंडे प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत है। और दूसरी ये बात है कि अंडों को बनाना भी बड़ा आसान होता है। लेकिन अगर आप Piles से परेशान हैं, आप haemorrhoid से परेशान हैं, तो क्या अंडे खाना आपके लिए सुरक्षित है? Piles में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, दर्द होता है, बहुत ही दर्दनाक ये स्थिति है और कई लोग इससे जब प्रभावित होते हैं तो उन्हें कभी-कभी दर्द के साथ-साथ खुजली या खून निकलने जैसी भी समस्या होने लगती है। और फिर ऐसी अवस्था में खान-पान के ऊपर विशेष ध्यान दिया जाता है और फिर खान-पान की एक सूची बनाई जाती है, क्या खाए क्या ना खाए, और इसी सूची में अंडे का भी नंबर आ जाता है। क्या अंडे खाने चाहिए, क्या ये सुरक्षित है, क्या इससे मेरी तकलीफ बढ़ जाएगी, और अगर अंडे खाना है तो कितने खाने हैं, किस तरह से खाने हैं, ऐसे बहुत सारे सवाल दिमाग में आने लगते हैं। तो इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में जानेंगे, जानेंगे कि क्या अंडे आप खा सकते हैं, किस तरह से खा सकते हैं। सो अगर आपको तकलीफ है Piles फिशर फिस्टुला की तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका tongase homeopathy इस युट्यूब चैनल पर। अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे सब्सक्राइब का बटन है, वक्त निकालिए, तुरंत सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले हेल्थ से रिलेटेड नए अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। देखिए, अंडों से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातों को हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहला काम आपको जो करना है, आपको अंडों को उबाल कर आप खाइए, इनके छोटे-छोटे टुकड़े बनाइए, सलाद में मिक्स करके सलाद के साथ आप इन्हें खा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको पोषण भी मिलेगा और तकलीफ नहीं होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो आपने याद रखनी है वो है अंडे का सफ़ेद हिस्सा ही खाइए। अंडे का सफ़ेद हिस्सा एक अच्छा स्रोत है आपके ऊर्जा का, आपकी एनर्जी का, आपको पोषण भी मिलेगा। इसके अलावा इसके अंदर विटामिन डी होता है जो आपके शरीर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपके हड्डियों को मजबूत बनाने में ये मदद करता है। लेकिन यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात याद रखिए, अगर आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या है, कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ा हुआ है, तो ऐसे में अंडे खाना है या नहीं खाना है, आपके डॉक्टर की सलाह आपको ज़रूर लेनी चाहिए। तो Piles की समस्या के दौरान अंडे आपके लिए फ़ायदेमंद है या ये नुकसान का सौदा हो सकता है? तो चलिए पहले समझते हैं अंडे से आपको क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है। अगर आपको Piles की शिकायत है तो आप अंडे खा सकते हैं, क्योंकि अंडों में प्रोटीन्स होता है, कम प्रमाण में फाइबर्स होते हैं, विटामिन होती है, इस तरह के इंपॉर्टेंट जो पोषक तत्व इसके अंदर होते हैं जो आपके लिए फ़ायदे का हो सकता है, और इसीलिए ये एक संपूर्ण आहार की तरह है। सो अंडों में जो प्रोटीन है वो आपके मांसपेशियों को मजबूत करने में, मांसपेशियों की वृद्धि करने में हेल्प करता है।
थोड़े प्रमाण में जो फाइबर है आपके पाचन तंत्र के लिए भी थोड़ा अच्छा है। इसके अलावा इसमें जो विटामिन डी है आपके शरीर के विभिन्न हिस्सों के लिए बड़ा महत्वपूर्ण होता है। सो ये फायदेमंद है। अब समझते हैं इसके नकारात्मक प्रभाव के बारे में। अगर आप अंडे खाएं या किस तरह से आप अंडे खाते हैं जिससे निगेटिव इम्पैक्ट आपके ऊपर हो सकता है। पहला तो नकारात्मक प्रभाव ये है कि आपको अगर आप तले हुए अंडे खाते हैं तो इससे आपको बचना चाहिए, क्योंकि उसमें फैट अधिक मात्रा में होता है और फैट अधिक मात्रा में होने की वजह से आपका जो डाइजेशन है वो उसमें परेशानी आपको हो सकती है, कठिनाइयाँ हो सकती है और अगर Piles की आपको शिकायत है तो ये शिकायत आपकी बढ़ सकती है, आपको डाइजेशन की समस्याएं बढ़ेंगी। दूसरा जो इसका नेगेटिव इम्पैक्ट आपके ऊपर हो सकता है वो है इसमें कोलेस्ट्रॉल होता है। सो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा आपके शरीर की बढ़ जाएगी, जो आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है। सो ये आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है और Piles के मरीजों के लिए अत्यधिक कोलेस्ट्रॉल का सेवन उनकी समस्याओं को बढ़ा सकता है। इसीलिए इन दोनों बातों को अच्छे से समझना ज़रूरी है और इसको समझ के कुछ खास बातों के ऊपर ध्यान रख के अंडे आप खा सकते हैं। सो कौन-कौन सी बातों के ऊपर ध्यान रखना है? पहला काम आपको करना है, अंडों को उबाल कर ही खाना है। अंडे को उबालने से उसमें जो विटामिन्स है, प्रोटीन्स है, आपके शरीर के लिए जो उपयोगी चीज़ें हैं ये आपको मिल जाएगी और तकलीफ भी आपको नहीं होगी, पचन भी आपका अच्छा होगा। दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है, तले हुए अंडे बिल्कुल नहीं खाने हैं, उससे आपको बचना है क्योंकि ये आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए बॉइल्ड eggs आप खा सकते हैं, ग्रिल या ऑमलेट जैसे स्वस्थ विकल्पों का भी चयन आप कर सकते हैं। साथ ही याद रखना है, अंडे के साथ फाइबर युक्त आहार लेना है, यानी सलाद भरपूर प्रमाण में आपने खाना चाहिए। इससे काफ़ी समस्याएं आपकी सॉल्व हो जाएगी। आप हरी सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा खाइए, फल ज़्यादा से ज़्यादा खाइए, तेल कम खाइए और अंडे को खाते वक्त और एक बात जो ध्यान में रखनी है वो है संयम रखिए। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में eggs आपने नहीं खाने हैं। फ़ायदा है लेकिन ज़्यादा अगर आप खाते हैं तो इससे आपकी पाचन शक्ति बिगड़ सकती है और नुकसान भी हो सकता है। सो दो तीन दिन के बाद या अल्टरनेट डे आप खा सकते हैं, कम क्वांटिटी में खाइए और ध्यान रखिए कि आपको तकलीफ़ ना हो। साथ ही कुछ विशेष बातों की तरफ ध्यान देना चाहिए। अगर आपको काफ़ी दिनों से तकलीफ़ है तो आपने तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए, चेकअप करना चाहिए। मेरे पास काफ़ी ऐसे पेशेंट हैं जो पूरी तरह से बिना ऑपरेशन ठीक हुए हैं। आप भी बिना ऑपरेशन ठीक हो सकते हैं, इस तकलीफ़ से पूरी तरह से सुरक्षित बाहर निकल सकते हैं, अपने आप को अच्छा कर सकते हैं। अगर आपको खून की तकलीफ़ है, ब्लड निकलता है या फिर बहुत ज़्यादा दर्द है, आप बैठ नहीं पाते हैं, आपके लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो चुका है, ऐसे केस में भी आप होम्योपैथी की मदद से पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। नज़दीकी होम्योपैथ से मिलिए या आप मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है, आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए। इसमें क्या-क्या करना चाहिए उसकी तरफ ध्यान दीजिए। और काफ़ी वीडियोज़ है मेरे, इन वीडियोज़ को भी आप देख सकते हैं।
मेरे वीडियोस देखने के लिए आपको Sital Tongase लिखना है, S I T A L T O N G A S E, Sital Tongase और Piles लिखिए। आपको यूट्यूब पर काफ़ी वीडियोस मिलेंगे, क्या खाए क्या ना खाए, क्या करे क्या ना करे, बहुत सारे उपाय मैंने इस मेरे चैनल के माध्यम से आपको दिए हैं। याद रखिए, Piles को आप पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। ये एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। आपको स्पाइसी चीज़ें, ऑयली चीज़ें कम करनी चाहिए, पानी भरपूर पीना चाहिए। अगर आपका बैठने का काम है तो आपको थोड़ी-थोड़ी देर के बाद चलना बहुत इंपॉर्टेंट है। उठिए, एक जगह पर बहुत देर तक बैठे मत रहिए, थोड़ा सा एक्सरसाइज चालू कीजिए। अगर आपको कुछ गलत आदतें हैं, स्मोकिंग, अल्कोहल, उसे बंद कर दीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर हम अंडे के बारे में बात करें तो याद रखिए, अपने शरीर की सुनिए। अगर आपको खाने से तकलीफ होती है तो आपको इससे बचना चाहिए। अगर आपको तकलीफ नहीं है तो आप खा सकते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट टिप्स मैंने बताए हैं उनको ज़रूर फॉलो कीजिए। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।